नमस्कार, मैं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से। अगले साल उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले तमाम राजनीतिक पार्टियां चुनाव जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाती नजर आ रही है। लेकिन इस बीच खबर सामने आई है कि प्रियंका गांधी का उत्तर प्रदेश में दबदबा रहना, कांग्रेस पार्टी का बड़े स्तर पर उत्तर प्रदेश में चुनाव जीतना समाजवादी पार्टी को कितना नुकसान पहुंचाएगा और प्रियंका गांधी के उत्तर प्रदेश में आने से कितने हद तक समाजवादी पार्टी कमजोर हो रही है। दरअसल ये देखा जाए कि अभी तक आ, जो अखिलेश यादव हैं वो वोटर पर पकड़ बनाए हुए थे, लेकिन जब से प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में आई हैं तब से उन्होंने जनता के मुद्दों को उठाकर जनता के साथ जुड़कर ये बता दिया कि वो जनता के लिए ही है और जनता के साथ जुड़कर प्रियंका गांधी ने जो यहाँ पर एक रिश्ता बना लिया है, यही रिश्ता है जो कांग्रेस को उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में बड़े स्तर पर जीत दिलवाएगा। यानी कि बहुत बड़े हद तक ये देखा जा रहा है कि प्रियंका गांधी के आने से न सिर्फ अखिलेश यादव को नुकसान हो रहा है बल्कि मायावती और यहां तक कि सत्ता पक्ष को भी नुकसान होता नजर आ रहा है, क्योंकि आज उत्तर प्रदेश में हर जगह प्रियंका गांधी के नारों की गूंज दिखाई दे रही है। आज उत्तर प्रदेश में एक ही नारा है, प्रियंका लाओ और योगी हटाओ। यानी कि ये नारा इस तरह का है जो उत्तर प्रदेश के अंदर दिखता नजर आ रहा है। प्रियंका गांधी का नारा लड़की हूं लड़ सकती हूं, यानी कि ये भी नारा है आज उत्तर प्रदेश के अंदर जो महिलाएं खुलकर ये बोलती नजर आ रही हैं। यानी कि प्रियंका गांधी ने जिस तरह अभी तक आ, काम किया है, प्रियंका गांधी का नारा जो लड़कियों को लेकर महिलाओं को लेकर था वो बुलंद होता नजर आ रहा है। तो जाहिर सी बात है उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी के आने से तस्वीर बदल रही है, प्रियंका गांधी के आने से तस्वीर बदल चुकी है और जनता अब कांग्रेस की तरफ रुख कर रही है। जनता का कांग्रेस की तरफ रुख करना यानी कि बहुत बड़े हद तक अब बदलाव होता नजर आ रहा है और इसी बदलाव को तो देखकर योगी आदित्यनाथ डरे हुए। हालांकि अब देखना यह होगा कि क्या उत्तर प्रदेश की जनता बहुत बड़े स्तर पर जुड़कर कांग्रेस को समर्थन करती नजर आएगी और क्या वाकई कांग्रेस उत्तर प्रदेश में बदलाव करेगी। हालांकि अगर कांग्रेस उत्तर प्रदेश में बदलाव करती है तो इसका सीधा असर लोकसभा चुनाव पर दिखता नजर आएगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।